बच्चे स्वागत है हमारे इस ब्राइट एजुकेशन के यूट्यूब चैनल में। तो देखिए आप एग्ज़ाम देने वाले हैं, बहुत सारे स्टूडेंट half yearly एग्ज़ाम देने वाले हैं, ठीक है। और कुछ कुछ का हो गया शायद, आ, कुछ एक आध दो स्टूडेंट का कमेंट था कि सर मेरे यहाँ पे ट्वेंटी एट से स्टार्ट हो रहा है, तो शायद उनका हो गया होगा और मेरा समय नहीं रहने की वजह से मैं आपको पेपर नहीं दे सका। मेरे पास हालांकि सभी पेपर तो मेरे पास भी जो एग्ज़ाम हो रहे हैं यहाँ पे वो भी पूरा नहीं हुआ है। तो आ, कल शायद साइंस होने वाला है तो मैं साइंस का पेपर कल अपलोड कर दूंगा। तो Maths का पेपर ऑलरेडी हो चुका था, तो सोचा कि आपको Maths का पेपर जो है वो दिखा दिया जाए किस टाइप से क्वेश्चन आ रही है। कम से कम सिलेबस यहाँ से फोकस हो जाएगा आपका और प्लस आपके प्रैक्टिस भी हो जाएंगे। एग्ज़ाम की तरह आप आराम से घर में एग्ज़ाम की तरह दीजिए। हालांकि ग्रुप के अंदर आज मैं दो तीन पीडीएफ डाल दूंगा ये वाला क्वेश्चन का, मेरा समय नहीं रहने की वजह से मैं नहीं डाल पाया, तो ठीक है। तो यहाँ पे देखिए किस टाइप की क्वेश्चन है और जो स्टूडेंट का एग्ज़ाम हो चुका है, जो जो स्टूडेंट का जिस जिस डिस्ट्रिक्ट का एग्ज़ाम हो चुका है, सो कृपया करके आप पीडीएफ सेंड कीजिए मुझे। हाँ, मैं आ, हर एक बच्चे को देना चाहता हूँ ताकि सभी आ, का हेल्प हो। तो आप भी चाहते हैं सभी का हेल्प हो तो आप मुझे वो पीडीएफ बनाकर या question paper जैसे भी हो मुझे भेजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे था which one of the following is non terminating repeating decimal. देखिए क्वेश्चन आता ही है इस टाइप का, ठीक है। और ये सिर्फ यहीं पे नहीं आता है, ये फाइनल एग्जाम में भी आया हुआ था, ठीक है। फाइनल एग्जाम का पेपर भी अगर उठा के दिखाऊं मैं, प्रीवियस पेपर तो आया हुआ था। देखिए ये देखिएगा, इसको अगर डिवाइड दीजिए, हालांकि देखिए जो टिक किया गया है, आप बोलेगा सर ये तो टिक किया गया है, ये मैं टिक नहीं किया हूँ, स्टूडेंट ने टिक किया है। सो आप गलती ना करें, ये इसका आंसर नहीं होगा, आ, ये सब आंसर नहीं होगा, आ, ये आंसर होने हो, होगी, ठीक है। मैं बनाया नहीं हूँ, हालांकि मैं ऐसे सिखाते रहता हूँ बच्चे को, तो मुझे अभी भी याद है ये होगी। और ये निकालिया गया कैसे, आप डिवाइड देके भी निकाल सकते हैं। देखिए अगर थ्री को डिवाइड देते हैं एट से तो पॉइंट लगाऊंगा थर्टी, एट फोर जा आ, कितना होता है फोर्टी टू, तो एट थ्री जा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, राइट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, दस चल गया छः, ठीक है। और यहाँ पे आ, मैं एक जीरो दे सकता हूँ, एट सेवन जा आठ सत्ते छप्पन, देखिए फोर आ गया, जीरो दे सकता हूँ, आठ चौको बत्तीस, आठ पाँच चालीस, देखिए एट फाइव जा फोर्टी, यानी ये totally point point three seven five ये टोटली डिवाइड हो चुका है, तो ये टर्मिनेट हो चुका है, तो इसका आंसर ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये होगा, आप बना लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या पूछा है, the product of the zero x square minus fifteen is, x square minus fifteen का प्रोडक्ट कितना होगा ये आपको निकालना है, ठीक है।
तो देखिए ये आम, मैं पहले ही बोला यहाँ भी ठीक है यहाँ भी ठीक है, आप सोचिएगा ये दोनों ही आंसर। देखिए आंसर आपको निकालनी है, हालांकि मैं कोशिश कर रहा हूँ निकाल के देने की। देखिए है क्या, एक्स स्क्वायर माइनस फिफ्टीन हम ऐसे दे सकते हैं equal to zero, X square equal to ये माइनस फिफ्टीन है, इधर जाके फिफ्टीन हो जाएगा, हो गया। तो एक्स का वैल्यू क्या होगा, अगर स्क्वायर को हटाऊंगा तो रूट लग जाएगा, रूट फिफ्टीन। तो ठीक है, ऑप्शन नंबर डी राइट है, बच्चे ने सही टिक किया है। uh, यहाँ पे देख सकते हैं ये क्वेश्चन आया था, which of the following is a, ठीक है, यहाँ पे Roshan of the equation, sorry solution of the equation, आपको सॉल्यूशन निकालना है, ठीक है, सॉल्यूशन निकालना है, सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन, ठीक है। तो सॉल्यूशन निकालिए कितना होगा, देखिए है क्या, है क्या, देखिए two x plus three y equal to thirteen, ये ये थर्टीन। क्या मैं ऑप्शन को उठ, देखिए आप अगर मैं ये कोई फॉर्मूला के तौर पे नहीं जाऊंगा, मैं ये यहाँ पे देखिए बच्चे ने ये टिक किया है, तो यहाँ पे देखिए two x plus three y, समझिएगा थर्टीन, मैं ऑप्शन को उठा के कर सकता हूँ। मैं पहला ऑप्शन को लेता हूँ, एक्स के जगह में दो रखूंगा, वाई के जगह में थ्री रखूंगा, तो मेरा इक्वल होना चाहिए। एक्स के जगह में दो रखूंगा तो two into two plus Y का जगह में थ्री रखूंगा तो three into three equal to thirteen. यहाँ पे देखिए टू टू जा फोर प्लस थ्री थ्री जा नाइन इक्वल टू थर्टीन, इधर भी nine and ten thirteen equal to thirteen. Dash में इसका मतलब हुआ कि ये पहला वाला ऑप्शन काम कर गया, बराबर है, दोनों बराबर है। ऑप्शन को लगा के दे सकते हैं आप, ऑप्शन को वहां पे पुट कीजिए, एक्स का जगह में दो रखिए, वाई का जगह में थ्री रखिए, और इधर देखिए थर्टीन होता है। ये तो एग्जामिनर तो वही बोल रहा है ना, ये दोनों आपस में बराबर है, इक्वल है। जब ए बंदा बी बंदे के बराबर है, मतलब ए बंदे के पास जितना पैसा है, जितना रुपया है, बी के पास उतना रुपया होना चाहिए। तो बी के पास अगर ऑलरेडी थर्टीन है तो ए के पास भी थर्टीन होना चाहिए। तो हम यहाँ पे लगा के देख सकते हैं। आप बोलिएगा ठीक है, आप आपको और एक दिखाता हूँ। हाँ चलिए, एक्स का जगह मैं अगर थ्री लगाता हूँ, थ्री टू जा सिक्स हो गया, प्लस वाई के जगह मैं टू लगाता हूँ तो थ्री टू जा सिक्स हो गया, ये तो ट्वेल्व हुआ। कितना हुआ बच्चे, ट्वेल्व। तो ये तो आंसर होगा ही नहीं, मतलब हमारा ये वाला तो होगा ही नहीं। ये वाला देखते हैं, एक्स का जगह मैं दो लगाता हूँ, टू टू जा फोर, प्लस वाई के जगह मैं माइनस थ्री लगाता हूँ, तो माइनस थ्री प्लस माइनस, देखिए माइनस थ्री लगाने से ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, यहाँ पे प्लस होगा ही नहीं, और थ्री थ्री जा नाइन, यहाँ पे माइनस हो जाएगा, फोर माइनस नाइन, तो चार चला गया, तो आपका आंसर होगा माइनस फाइव। तो ये देखिए ये होगा ही नहीं, ये भी नहीं होगा, ये भी लगा लीजिए नहीं होगा, मतलब ये वाला सटीक बैठा तो ये वाला। आप ऑप्शन उठा के भी कर सकते हैं, ठीक है।
ऑप्शन उठा के भी कर सकते हैं। हाँ यहाँ भी बच्चे ने गलती किया है, देखिए क्या दिया है, P X A X square minus three A minus one X minus one बहुपद राशि একটি गुण वन होले। देखिए यहाँ पे क्या दिया है, हालांकि बंगाली पढ़नी पड़ गई, मैं सोचा आसामी से तो पढ़ दिया, कोई बात नहीं। If one of the zeros of a polynomial px equal to x square 3 a minus 1 x minus 1 is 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 what, क्या बोला है, 1, अच्छा is 1, then the value of a, a का वैल्यू कितना होगा। देखिए a का वैल्यू भी 1 ही निकलेगा, आप पुट कर सकते हैं पी एक्स का जगह में 1 रखकर और 0 देखिए आप देख दे सकते हैं। आप ये बनाए होंगे, देखिए ये पूरा मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा बना के, क्योंकि मैं मेरा मकसद है यहाँ पे क्वेश्चन दिखाना, सॉल्यूशन मैं आ, कराऊंगा, लेकिन सॉल्यूशन इसका अलग बना के मैं दूंगा, अलग ही बनाऊंगा पूरा, एक दो सॉल्यूशन बना के कोई फायदा नहीं, अगर बनाना है तो मैं पूरा ही बनाऊंगा। तो इसका आंसर 1 ही होगा, आप पुट करके देख सकते हैं, ये दो होगा ही नहीं। हाँ देखिए यहाँ पे बात आई है which of which one of the following is not not a quadratic equation. देखिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्मूला आपको याद होनी चाहिए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनता किस तरह है, A X square plus B X equal sorry plus plus होगा सी इक्वल टू जीरो, ठीक है। यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है, ये है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का मेन फॉर्मूला, देख सकते हैं X square plus B X plus C. मतलब आप जो भी नंबर लीजिएगा उसमें ए कोई नंबर है, कोई नंबर हो सकता है 1 2 3 पर कोई भी, एक्स स्क्वायर होनी चाहिए, एक्स या वाई का एक स्क्वायर होनी चाहिए, उसके बाद एक्स वाई एक ही जाति होनी चाहिए, बी भी कोई एक नंबर है, उसके बाद सी भी कोई एक नंबर है, यहाँ पे ए बी सी कोई नंबर है, राइट, ए बी सी ये कोई नंबर है, ये नंबर हो सकता है, मतलब आपको इस फॉर्म में होनी चाहिए, कोई एक नंबर दे दीजिए, मतलब देखिए फाइव एक्स स्क्वायर हम नंबर ले सकते हैं, आप ए का जगह में कुछ लीजिए तो फाइव ले लिया, फाइव एक्स स्क्वायर, उसके बाद प्लस बी का जगह में मान लीजिए थ्री एक्स प्लस सी का जगह में टू, ये है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ये बनेगा इक्वल टू जीरो देना पड़ेगा, ये बनेगा। अब देखिए अगर देखते हैं स्क्वायर का, यहाँ पे देखिए स्क्वायर की काम हो रही है, यहाँ भी स्क्वायर का काम है, यहाँ पे क्या बोला है क्वेश्चन को पहले ध्यान दे दीजिए, इज नॉट, इज नॉट, इसको याद रखना है, कोई फोकस नहीं करता है, इज नॉट मतलब कौन सा नहीं है, राइट। तो ये तो स्क्वायर है, ये तो है, यहाँ भी स्क्वायर है, ये भी तो है, यहाँ पे देखिए A plus B A minus B, A square minus B square, X square minus two का स्क्वायर फोर, ये भी स्क्वायर बनेगा, आपको फॉर्मूला याद है तो ये भी बनेगा, देखिए ये भी बन जाएगा, ठीक है, ये भी बनेगा, ये भी स्क्वायर बनेगा, लेकिन यहाँ पे तो क्यू है, तो ये बोला है नेगेटिव, ये नेगेटिव बोला है, क्या बोला है नोट न, हाँ, तो मेरा भी ये नेगेटिव तो यही निकल के आएगा क्यू वाला, क्योंकि क्यू वाला क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कभी नहीं होगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे क्या दिया है, ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन से ही पूछ रहा है, द्विघातीय समीकरण বুলি ক'ব পাৰোঁ। যদি B square minus four A C greater than equal zero, হয়, হুম, হলে x square plus b x plus zero द्विघात समीकरण मूल दुটি की होबो। देखिए आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन की एक फॉर्मूला भी याद होनी चाहिए। फॉर्मूला वही है, minus b minus b plus minus, ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ देखिए minus b plus minus root, root over b square minus four c by two a, by two a, right. यहाँ पे माइनस बी प्लस माइनस होनी चाहिए था, तो यहाँ पे माइनस छूट गया है, ये नहीं होगा। अच्छा माइनस बी तो है, यहाँ भी प्लस माइनस होनी चाहिए था, सिर्फ माइनस दिया है बंदा ने, तो ये तो हट गया। यहाँ पे तो ऊपर ठीक ही दिया है examiner, minus b plus minus root over b square minus four c by two a छोड़ दिया है यहाँ पे, ये भी हट जाएगा, तो ये डी नंबर राइट हो जाएगा, पूरा परफेक्ट है। देखिए ये ट्रायंगल का है, एक ट्रायंगल है, देखिए ऐसा है, मैं बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है, बना के दिखा रहा हूँ। A B C, um, in the triangle right angle, right angle ऐसा बनता है, राइट एंगल ट्रायंगल, ये राइट एंगल ट्रायंगल नाम, लेकिन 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 आप अपना मर्जी से नाम नहीं दे सकते। Angle A 90 degree, that means ये वाला 90 डिग्री का एंगल ए है, तो हम इसको बी मान लिए, इसको सी मान लिए, ठीक है। इसको क्या माने, इसको माने हमने बी, और इसको क्या माना मैं, इसको क्या माना मैंने सी, इसको हम सी माना, ठीक है, ये बी माना, ये सी माना, ये 90 डिग्री है। यहाँ पे फिर बोल रहा है and A D perpendicular to B C, A D यहाँ से जाएगा, ठीक है, A D, A D perpendicular to, यहाँ पे डी बनेगा बी सी, बी सी के ऊपर परपेंडिकुलर है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा राइट होगा। अ, तो बोला है बी डी, बी डी ये वाला, बी डी या ऐसे बोला है B D divide D C, D C, D C, D C किसके बराबर होगा, ठीक है, तो ये होगा, इसका आंसर निकलेगा आपका ये वाला ए बी बाई ए सी का होल स्क्वायर, एक्चुअली ऐसे निकलेगा, ए बी का whole square by A C का होल स्क्वायर, ठीक है, ये आंसर होगा। लेकिन ये अब मैं प्रूव करने जाऊंगा तो समय भी लगेगा, तो आप प्रूव कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन आया था ऑप्शन में, distance of the, uh, point two, uh, comma three from x axis. देखिए इसका आंसर, uh, पाँच नहीं होगा। बच्चे क्या करते हैं, देखिए ये क्या किया गया था, बच्चे तो पढ़े नहीं थे, जो नहीं पढ़ता है वो तो ऐसा ही करता है गलतियाँ, वो दोनों को जोड़ के रख दिया, ऐसा थोड़ी है, इतना बुर्बक थोड़ी एग्जामिनर आपको ऐसा दे देगा। तो ये दोनों डिस्टेंस निकालनी थी एक्स एक्सेस का, तो इसका आंसर आपका लार्जेस्ट वाला ही होता है, थ्री होगा, ठीक है, डिस्टेंस। यहाँ पे बोलिएगा जो सर इसमें उसमें तो लार्जेस्ट वाला दिखा दिए, distance between the point zero comma zero and minus eight comma zero each. देखिए आपको ये बनाने से पहले हम डिस्टेंस की फॉर्मूला ही दिखा देते हैं। एक्चुअली चलिए इसको अच्छे से सॉल्यूशन करने की कोशिश करते हैं, हम लोग अच्छी तरह बनाएंगे। चलते हैं, डिस्टेंस का फॉर्मूला पहले दिखाता हूँ। देखिए D equal to D, D that means distance, root over, आपको याद होगा, root over x two minus x one whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ये डिस्टेंस का फॉर्मूला है, ठीक है, ये डिस्टेंस का क्या है, फॉर्मूला है। तो चलिए हम यहाँ पे बैठाते हैं, हम बैठाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे ये वाला जो है, यहाँ पे बोला है ये वाला एक्स वन है, लिख देता हूँ एक्स वन, ठीक है, और ये वाला एक्स टू है, एक्स टू, और ये वाला वाई वन है, और ये वाला वाई टू है, ठीक है, दिखा दिया मैंने। यहाँ पे बोला x two, x two, x two minus x one, हम इस फॉर्मूले के तौर पे जाएंगे। एक्स टू मतलब माइनस एट, माइनस एट, फिर माइनस बोला है माइनस, फॉर्मूला का माइनस है minus x one, x one मतलब यहाँ पे जीरो, जीरो का होल स्क्वायर प्लस, इसके बाद क्या दिया है फॉर्मूला में वाई टू, वाई टू मतलब आ, कितना है जीरो, जीरो, यहाँ पे जीरो होगा, और बोला है माइनस, तो माइनस यहाँ पे देखिएगा फॉर्मूला जैसा बोल रहा है वाई वन, वाई वन मतलब वाई वन भी जीरो है, अच्छा वाई वन भी जीरो का होल स्क्वायर, अच्छा जीरो माइनस जीरो जीरो का होल स्क्वायर मतलब इससे कोई लेना ही देना ही नहीं है, हमें लेना देना है सिर्फ इससे। अच्छा माइनस यहाँ पे पहले काम कर लेता हूँ, माइनस माइनस तो प्लस ही होगा, राइट, माइनस माइनस क्या होगा बच्चे, माइनस माइनस प्लस होगा, माइनस माइनस प्लस होगा, लेकिन सिंबल माइनस ही रह जाएगा, ठीक है, सिंबल क्या रहेगा, माइनस ही रहेगा, क्योंकि एट बड़ा है तो एट बड़ा है, ये बन ऐसा होने का रूट ओवर यहाँ पे माइनस एट ब्रैकेट ऐसे रहेगा होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो गया, देखिए ये माइनस ये माइनस मिलके प्लस तो हो गया। अच्छा अब की बार बना रहा है होल स्क्वायर, कितना का होल स्क्वायर बना रहा है, माइनस एट का होल स्क्वायर। अच्छा होल स्क्वायर अगर बना ही रहा है तो, तो मैं रूट को हटा सकता हूँ इजीली पॉइंट से, स्क्वायर और रूट कैंसिल हो जाएगा, मतलब बच्चे का माइनस एट, ऑप्शन में मुझे माइनस एट दिखना चाहिए, देखिए ऑप्शन में माइनस एट नहीं है तो प्लस एट होगा क्या, हम लोगों ने गलती बैठा है क्या, एक मिनट मुझे और एक बार ट्राई करने दीजिए, तो गलती तो नहीं होनी चाहिए, जरा सा जरा सा समय दीजिए मुझे, मैं इसको यहाँ पे करता हूँ।
व्हाइट बोर्ड लेनी चाहिए था मुझे, मैं यहाँ पे करता हूँ, ठीक है। अच्छा था क्या, X two minus X one, value क्या था, zero zero minus eight zero, तो X two minus X two minus X one, X two था minus eight, X two minus X one, minus formula का एक्स वन कितना होगा, जीरो का होल स्क्वायर। अच्छा माइनस माइनस प्लस, यही तो सोल्यूशन था। अच्छा जीरो से कोई लेन देन ही नहीं है, कोई भी संख्या में जीरो आ जाए, जीरो को माइनस करना हो, जीरो को प्लस करना हो, उससे कोई हमारी अंतर नहीं होती है। हाँ हालांकि माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये एट ही आंसर आएगा, सही है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा बच्चे, और एट ही आंसर आएगा, ठीक है, एट आंसर आएगा, एट आंसर आएगा। वीडियो लेंथी होती जा रही है, मैं जल्दी से बना देता हूँ। आगे बढ़ते हैं। देखिए value of sine square thirty degree minus cos square, value आपकी याद होनी चाहिए। साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू कितना होता है बोलिए तो फटाक से कमेंट कीजिएगा। साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है minus, sorry, one by two, one by two, one by two, तो वन बाई टू का whole square minus cos thirty degree का वैल्यू कितनी होती है, यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर दे दिया, कोस थर्टी डिग्री का value root over three by two, root over three by two का होल स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन होगा, टू का स्क्वायर फोर होगा, हो जाएगा। इसके बाद मिडिल में माइनस माइनस, इससे ये रूट कैंसिल हो जाएगा और इसका स्क्वायर बन जाएगा, मतलब यहाँ पे तीन और नीचे फोर, फोर एलसीएम आ जाएगा, वन माइनस थ्री, इधर बना one, one minus three, one minus three बना ना, one minus three, one minus three by four, तो कितना आ रहा है मेरा minus two by four, two one जा टू, टू टू जा four, minus one by two, ये वाला लास्ट में निकला मेरा, तो minus one by two is the right answer, minus one by two सही दिया है बच्चे ने, ये बिल्कुल सही बैठाया है। उसके बाद देखिए two tan thirty degree plus, one plus tan square thirty degree, चलिए बना ही देता हूँ मैं, मैं बना ही देता हूँ। देखिए क्या दिया है, टू दिया है तो टू दे दे, टेन, टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू हो जाता है one by root three, right, tan thirty degree one by root three, तो वन बाई रूट थ्री ऐसे दे दिया, डिवाइड ये टू इंटू है, हाँ two into one by root three, ठीक है, नीचे one plus tan square thirty degree, मतलब स्क्वायर देने से डायरेक्ट वन बाई थ्री आ जाएगा। आप बना लीजिएगा, मैं बस आंसर निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं समझा नहीं, उतना नहीं समझा सकता अभी सही। ब्लैक मुझे व्हाइट बोर्ड भी लेनी पड़ेगी।
Two into one by root three ये तो रह ही जाएगा। नीचे को आगे एलसीएम अगर लूँगा तो एलसीएम देखिए क्या आएगा, तीन आएगा, ये चला जाएगा ऊपर तीन, तीन और एक चार, फोर बाई मेरा आएगा फोर बाई थ्री। तो मैं इंटू देके फोर बाई थ्री देने से थ्री बाई फोर दे सकता हूँ मैं। टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ये तो हो गया टू। हम्म, तो आया कितना मेरा, ऐसे आ रहा है three root three into four. अच्छा ये तो ऑप्शन में है नहीं, क्या मैं इसको काट सकता हूँ? ऊपर रूट थ्री इंटू दे दीजिए, नीचे रूट थ्री इंटू दे दीजिए, थ्री आ जाएगा, three three cancel, three three तो कैंसिल होगा, root three by four, root three by four, इसको मैं स्क्वायर दे सकता हूँ, थ्री बाई सिक्सटीन, ये क्यों नहीं है, सिक्सटी डिग्री। बच्चे बना लीजिएगा तो थोड़ी खुद से कोशिश कीजिएगा, यहाँ पे वैल्यू बैठाने से नहीं आ रहा है, ये कुछ अलग ही तरीके से बनाना पड़ेगा। देखिए मैं सॉल्यूशन किया नहीं हूँ, और जो बच्चे यहाँ पे टिक किए हैं sixty degree, direct sine sixty degree, आपको टिक नहीं, डायरेक्ट आप ये आंसर मत समझ लीजिएगा, आपको बनाना है, खुद से सीखना है, ठीक है। मैं वैल्यू लगा के देखा फिर भी नहीं हो रहा है, तो ज़रूर कोई अलग विधि होगी, देखनी पड़ेगी। मुझे वैल्यू याद था इसलिए वैल्यू पुट किया मैं। तो ये वाला क्वेश्चन भी आया हुआ था, ये वाला देख लीजिएगा, H C F L C M, ये तो वही है, एल्गोरिदम प्रयोग करना है ये, ये लेकिन वही है, इक्वल विभाजन से नहीं करना है, ये बोला है फैक्टराइजेशन मेथड यूज़ करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। तो एच सी एफ बनाने की दो तीन विधियाँ हैं, आप जैसा एग्जामिनर अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ही चलना है। एग्जामिनर डिमांड किया है कि प्राइम फैक्टराइजेशन हमें दीजिए, तो आप उसको प्राइम फैक्टराइजेशन ही दीजिएगा। आप बाज़ार में जाते हैं, मम्मी बोलती है चीनी लाइएगा, तो आप चाय पत्ती लेके नहीं दे सकते, तो जैसा क्वेश्चन पूछा जाता है वैसा ही जवाब दीजिएगा। प्रूफ डेट इस टाइप का क्वेश्चन मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ दो तीन, इसमें चार टाइप ही होती है, या तो एग्जामिनर प्लस में पूछता है, देखिएगा, या तो प्लस दे के पूछेगा, या सिंगल इंटू दे के पूछेगा, या सिंगल पूछ देगा root three root two root five जो भी हो, और या तो माइनस दे के पूछेगा, यहीं पे three minus two root five भी दे सकता है। चार टाइप बनी, एक टाइप, दो टाइप, तीन टाइप, चार टाइप, एक माइनस वाला, एक प्लस वाला, एक सिंगल और एक इंटू वाला। तो चार टाइप से बाहर क्वेश्चन आज तक नहीं पूछा है, आज तक नहीं पूछा है, ठीक है। तो ये देखिए पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन से है, बनाइएगा चार नंबर, बनाइए आराम से। ट्रिगोनोमेट्री से है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैं अब स्लाइड करूंगा, अब मैं अब सॉल्यूशन नहीं करूंगा, स्लाइड करके दिखाऊंगा, क्योंकि देखिए उतना ही सॉल्यूशन बनाते बनाते मिनिमम बीस मिनट से पार हो चुका। तो सो सोचिए मैथ्स अगर समझाऊं एक एक पॉइंट तो ये देना नहीं होगा, क्वेश्चन नहीं दे सकूंगा तब तक। देखिए ये भी बनाने की अच्छी तरीका है, इसको क्या बना दूँ, देखकर मुझे इंटरेस्ट लग रहा है। ये है, ऐसा है, ये है, एक बार ऐसा कीजिएगा, इसको लीजिएगा, एक बार इसको, एक बार इसको लीजिएगा, एक बार इसको, आपका आंसर निकल के आ जाएगा।
अब सोचिए मैं दिखा दिया, निकाल लीजिएगा, ये बनाइएगा, ये ठीक है, मैं ये सब आंसर दूंगा, अपलोड करूंगा, चिंता ना करें, क्योंकि मैं फाइनल एग्ज़ाम की तैयारी करा रहा हूँ। मुझे half yearly प्री फाइनल से इतना लेना देना है नहीं। फाइनल एग्ज़ाम हालांकि होगा कि नहीं तो half yearly एग्ज़ाम आप लोग सही से दें। अभी देखिए 2021 का रिसेंटली एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है, उसकी जो भी पेपर है, बहुत सारा पेपर, जितना छः पेपर बनता है उसमें से तीन पेपर अपलोड हो चुका है, तीन पेपर और घर में है मेरा, मैं अपलोड कर दूंगा और पीडीएफ भी मेरे ग्रुप के अंदर डाल दूंगा। जो जो बच्चे ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं मेरे WhatsApp number double eight seven six nine six two six और एट सिक्स में आप कमेंट करें, मैं आपको ग्रुप में डाल दूंगा। अब पीडीएफ वगैरह उसी में मिलता है। वीडियो भी आपके पास अगर नोटिस नहीं आ रही है तो वो ग्रुप में मैं वीडियो डाल देता हूँ, वो नोटिस भी आपके पास पहुँच जाएगी, ठीक है। और देखिए बहुत सारे बच्चे देखते हैं ये मेहनत करके इधर उधर ढूंढ कर लाना पड़ता है, जाके सेंटर में कभी-कभी मुझे लाना पड़ता है, स्कूलों में जाकर लाना पड़ता है, बच्चों से मांगना पड़ता है। तो इस तरह मेहनत करके मुझे जो मिलता है मैं आपको देते रहता हूँ। तो आपका भी एक कर्तव्य बनता है कि चैनल को ग्रो करने में मदद करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, ठीक है। और आप जो भी नया स्टूडेंट है एक लाइक और सब्सक्राइब तो करना ही चाहिए, क्योंकि इस तरह का गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप मिस ना करें। बहुत सारे यहाँ पे मटेरियल्स दी जाती है, ठीक है, आप देख भी सकते हैं। देखिए ये भी आया था, बहुत अच्छा है, इवैल्यूएट करना है, देखकर ही मन कर रहा है कि बनाऊँ मैं ये सब। हालांकि इंटरेस्टिंग भी है मैथ्स, ऐसी बातें नहीं है। आप इंटरेस्ट लीजिएगा तो इंटरेस्ट है मैथ्स, जो इंटरेस्ट नहीं लेगा तो उसके लिए तो पहाड़ तो समझ में आएगी ही, ठीक है। तो देखिए कोई बात नहीं, प्रैक्टिस कीजिए, सब कुछ मैथ्स इजी है। ये इतना दूरी था। सो आशा करता हूँ एक लाइक ज़रूर करना है, कमेंट ज़रूर दीजिएगा आपकी क्या आ, मतलब प्रॉब्लम हो रही है या आप क्या चाहते हैं, कुछ भी हो, आपकी अगर कुछ भी असुविधाएं हैं ज़रूर हमें लिखें, कमेंट लिखें, हम ज़रूर देखता हूँ, ग्रुप में भी डाल ही दूंगा बहुत सारे बच्चे को। तो bye bye, take care, like ज़रूर कीजिएगा।